हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे कि आज के समय में सबसे अच्छा pharma business आइडिया क्या हो सकता है। अगर मैं आज के समय में सबसे अच्छे बिज़नेस आइडिया कोई दे सकता हूँ तो वो है E-pharmacy. और अगर हम बात करते हैं कि E-pharमेसी ही क्यों, क्योंकि E-pharmacy अभी बड़ी तेज़ी से ग्रो कर रही है और सबसे मज़ेदार बात यह है कि ये अभी पूरी तरह से रेगुलेटेड नहीं है। कोई भी ऐसा एक्ट नहीं है जो सीधे तौर पर E-pharmacy को रेगुलेट करता है। वह अभी ड्रग एंड कॉस्मेटिक्स एक्ट और हाई कोर्ट के कुछ फैसलों के आधार पर ही रेगुलेटेड होती है। यह केवल उसी तरह है जिस तरह से 2000 के टाइम में मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर होता था। अपने शुरुआती दौर में मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर इतना रेगुलेटेड नहीं था, लाइसेंस के इतने ज़्यादा कायदे कानून नहीं थे, आराम से कुछ कमियां होने के बावजूद भी आपको उस वक्त मैन्युफैक्चरिंग लाइसेंस मिल जाता था। और उस टाइम में जिन्होंने पैसा कमाया है मैन्युफैक्चरिंग में, और जैसे ही जब कॉम्प्लिकेशंस बढ़े हैं, लाइसेंसेज के नियम सख्त हुए हैं, तो उनका बिजनेस स्टेबल हो चुका था, उनके पास इंफ्रास्ट्रक्चर था, उनके पास फंड था। तो जैसे जैसे नियम बदलते रहे तो उनको टाइम मिला उनको पूरी तरह पूरा करने में। अगर मैं फूड एक्ट से पहले की फूड सप्लीमेंट की बात करता हूँ तो वो मोस्टली जो फूड सप्लीमेंट थे फूड एक्ट से पहले, वो बिना रजिस्ट्रेशन के, बिना लाइसेंस के बनते थे और ज़्यादातर कंपनियां तो उनको केवल सोप एक्ट रजिस्ट्रेशन पे बनाती थी, क्योंकि उसके से पहले कोई ऐसा लॉ नहीं था। म्यूनसिपलिटी से नंबर लेके वही लाइसेंस नंबर लगा देते थे लोग और उसी से फूड सप्लीमेंट बनाया जाता था उस वक्त। तो उस वक्त बहुत लोगों ने अपना बिजनेस स्थापित किया और उनके लिए आगे का रास्ता थोड़ा बढ़ गया। फिर फूड एक्ट हुआ, फिर सेंट्रलाइज्ड लाइसेंस मिलने लगा फूड सप्लीमेंट के लिए। लेकिन वो लोग जिन्होंने उस वक्त काम शुरू किया वो इस पोजीशन में थे कि वो वहाँ पे पैसा इन्वेस्टमेंट कर सकते थे। आज के टाइम में भी अगर हम बात करें तो food sector, food supplement sector इतना रेगुलेटेड नहीं है, लेकिन कंपटीशन बहुत ज़्यादा हो गया है फूड सप्लीमेंट की मैन्युफैक्चरिंग में। तो इसी तरह अभी जो E-pharmacy है वो अपने शुरुआती दौर में है, अभी बहुत कुछ होना बाकी है। हो सकता है कि आपके पास फर्स्ट मूवर एडवांटेज नहीं हो, बहुत सारी E-pharmacy आ चुकी है मार्केट में, लेकिन आपके पास हमेशा ही इम्प्रूवर एडवांटेज रहता है। आप दूसरों को कॉपी करके, उनका मॉडल भी कॉपी करके अगर उसको इम्प्रूव करते रहते हो तो फिर भी आप कहीं ना कहीं मार्केट में जगह बनाने में कामयाब रह सकते हैं। और एक दूसरा बेनिफिट जो मेरे को E-pharmacy में नज़र आता है वह आता है कि हम इसे पार्ट टाइम शुरू कर सकते हैं। हम इसे पार्ट टाइम कैसे शुरू कर सकते हो? हो सकता है कि आप जॉब कर रहे हो, क्योंकि ऑफलाइन फार्मेसी की अगर बात करते हैं तो वहाँ पे जितना टाइम आप उसको खोल के रखते हो उतने ही आप पे ग्राहक आते हैं। जब उसको बंद कर देते हो आपका ग्राहक भी आना बंद हो जाता है। लेकिन E-pharmacy में आपको हमेशा ही खोले रखने की ज़रूरत नहीं है, केवल आपको ऑर्डर कलेक्ट करने हैं और फिर उनको आपको डिलीवरी देनी है। तो आप अपने टाइम की कन्वीनियंट के हिसाब से उसको डिलीवरी दे सकते हैं। हो सकता है आपकी स्टार्टिंग में एक अपने शहर से शुरू कर सकते हो, फिर आप उसको बढ़ा सकते हो स्टेट वाइज, फिर आप उसको सेंट्रल लेवल पे भी ले जा सकते हो, पूरे ऑल ओवर इंडिया भी कर सकते हो। और दूसरा फ़ायदा जो E-pharmacy में है, उसमें आपको केमिस्ट की जो शॉप होनी चाहिए आपकी, उसमें प्राइम लोकेशन की आपको ज़रूरत नहीं होती।
जो ऑफलाइन फार्मेसी होती है उसमें अगर जहाँ पे क्राउडेड प्लेस है, जहाँ पे हॉस्पिटल है, वो कंपलसरी हो जाता है कि वहाँ पे आपका होना चाहिए, क्योंकि पेशेंट आपके पास चल के आ रहा है, उसका केयर टेकर आपके पास चल के आ रहा है। लेकिन जब E-pharmacy की बात आती है तो आप मार्केट से दूर कोई सस्ते एरिया में भी रिटेल फार्मेसी लाइसेंस ले सकते हो, और ज़रूरी नहीं आपको भीड़ भाड़ की जगह में लेनी है। इसके अलावा आपको केवल एक अच्छा आपके पास लॉजिस्टिक या कोरियर पार्टनर होना चाहिए अगर आप ज़्यादा बड़े एरिया में कर रहे हो। अगर आप अपने डिस्ट्रिक्ट वगैरह में ही केवल अभी उसको प्रमोट कर रहे हो तो हो सकता है कि आप खुद भी उसको डिलीवरी कर रहे हो, लटके रख के आपको काम कर सकते हो। लेकिन अगर आप स्टेट में कर रहे हो या पूरे कंट्री में कर रहे हो तो आपके पास एक अच्छा लॉजिस्टिक और कोरियर पार्टनर होना वहाँ पे बड़ा ज़रूरी है। इसके अलावा आपको एक ई कॉमर्स ऐप या वेबसाइट बनाने की ज़रूरत है जहाँ से आप ऑर्डर कलेक्ट कर सकते हो, उसको थोड़ा प्रमोट करने की ज़रूरत है। तो मेरे हिसाब से आज के टाइम में सबसे जो बेस्ट बिज़नेस आइडिया है फार्मा में वो E-pharmacy ही है।